Nazm नंबर ग्यारह, Garmi, महवी सिद्दीकी शायर का नाम है। आज हम इस सबक के Sawal jawab देखने जा रहे हैं। नंबर एक है, एक जुमले में जवाब लिखिए। नंबर एक, महवी सिद्दीकी ने बच्चों के लिए कौन सी किताब लिखी? जवाब, महवी सिद्दीकी ने बच्चों के लिए बालक बाग नामी किताब लिखी जिसमें बच्चों के लिए नज़में हैं। अगला सवाल है, Garmi में क्या में घर की क्या हालत होती है? जवाब, Garmi में घर की दीवारें, छतें और दरवाज़े गर्म हो जाते हैं। अगला सवाल है, लोग बाग की सैर को क्यों नहीं जा रहे हैं? जवाब, शोले की तरह गर्म हवा चलने की वजह से लोग बाग की सैर को नहीं जा रहे हैं। सवाल है, Garmi पड़ने पर सहन को ठंडा करने के लिए क्या किया जाता है? जवाब, Garmi पड़ने पर सहन को ठंडा करने के लिए पानी का छिड़काव किया जाता है। अगला सवाल है, पहाड़ों पर Garmi का क्या असर होता है? जवाब, Garmi की वजह से पहाड़ तप रहे हैं। अगला सवाल है, शायर ने Garmi से निजात की दुआ क्यों मांगी है? जवाब, इंसान क्या हैवान क्या सब Garmi से परेशान हैं, इसीलिए शायर ने Garmi से निजात की दुआ मांगी है। अगला सवाल है कि मुख्तसर जवाब लिखिए। नंबर एक है, छिड़काव के फ़ौरन बाद ज़मीन क्यों सूख जाती है? जवाब, Garmi की शिद्दत की वजह से ज़मीन प्यासी थी, पानी का छिड़काव होते ही फ़ौरन सूख जाती है क्योंकि इसे प्यास भर पानी नहीं मिलता। छिड़काव से मामूली मिकदार में पानी मिलता है जो ज़मीन की प्यास के मुकाबले में बहुत कम होता है, इसीलिए छिड़काव के फ़ौरन बाद ज़मीन सूख जाती है। अगला सवाल है, Garmi की रातों के बारे में शायर ने क्या कहा है? जवाब, शायर कहता है कि Garmi की रातों में हर बिछौना गर्म है, यहाँ तक कि चारपाई भी गर्म है, चादरें, तकिए और रज़ाई भी गर्म है। आधी रात तक Garmi की वजह से शायर बेचैन था, आधी रात के बाद मुश्किल से पलक झपकी है। अगला सवाल है, Garmi में नालों और खेतों की क्या हालत है? जवाब, Garmi में नाले खुश्क हो गए हैं, खेत में थाले भी खुश्क हैं, यानी खेत भी सूखे पड़े हैं। अगला सवाल है, Nazm की मदद से मिसरे मुकम्मल कीजिए। नंबर एक है, होता है छिड़काव अक्सर डैश को। नंबर दो है, नदियाँ सूखी हैं नाले डैश हैं। नंबर तीन है, सूख कर कांटा हुए हैं डैश। और नंबर चार है, तप रहे हैं आग से सारे। तो आइए हम इनके जवाब देखते हैं। होता है छिड़काव अक्सर शाम को। नंबर दो है, नदियाँ सूखी हैं नाले खुश्क हैं। नंबर तीन, सूख कर कांटा हुए हैं जानवर। और नंबर चार है, तप रहे हैं आग से सारे पहाड़।
अगला सवाल है कि इस Nazm में बताया गया है कि Garmi मुख्तलिफ़ चीज़ों पर किस तरह असरअंदाज होती है, इन्हें अपने लफ्ज़ों में लिखिए। जवाब, Garmi की वजह से रेत तपने लगी है जबकि पत्थर गर्म हुए हैं। घर की दीवारें, छत और दरवाजे भी गर्म हो गए हैं। लू इतनी गर्म है कि वो हमें झुलसा सकती है और धूप तेज़ ही इतनी तेज़ है कि हमें पिघला सकती है। Garmi के सबब गिलास भरकर ठंडा शरबत पीने के बावजूद सिर्फ थोड़ी देर के लिए प्यास बुझती है और चारपाई और सारा बिस्तर गर्म हो गया है। Garmi से नदी और नाले सूख गए हैं, खेत और बाग के थाले भी सूख गए हैं, जानवर सूख कर कांटा हो गए हैं, पहाड़ भी धूप में तेज़ धूप में जल रहे हैं। अगला सवाल है, पढ़े गए असबाक से चंद मुहावरे और रोज़मर्रा के फ़िक़रे तलाश करके लिखिए। जवाब है, मुहावरा जो कि दिल को फेर देना, आबदीदा होना, जांबर ना होना, गुट्टी में होना, इबारत होना, छा जाना और रोज़मर्रा जैसे बिलक बिलक कर सज धज कर बेइंतहा ज़ोर की। अगला सवाल है कि Nazm की मदद से नीचे दिए हुए अल्फाज की ज़िद लिखिए। दिन, सुबह, सर्दी, तर, आज, छाँव, इन सब की ज़िद लिखना है। दिन की ज़िद है रात, सुबह, शाम, सर्दी, Garmi, तर, खुश्क, आजकल और छाँव, धूप। तो यहाँ आज हमने अपने Nazm नंबर ग्यारह के Sawal jawab मुकम्मल हुए और हम अगले सबक में अपने अगले वीडियो में अगले सबक के Sawal jawab देखेंगे। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर और लाइक करें।